राम राम, जय छत्तीसगढ़, जय जोहार। आज हमारा जो सच का साक्षात्कार जो चैनल है उसके तहत जो हमने वादा किया था कि हम जिले वाइज अलग अलग विधानसभा का विश्लेषण करेंगे, तो आज बेमेतरा जिले का हम विश्लेषण करते हैं। बेमेतरा जिले में तीन सीट है और ये जिला बहुत ही प्रभावशाली या चर्चित जिला इसलिए है क्योंकि इस जिले में प्रदेश के कद्दावर मंत्री ravindra chaubey जी आते हैं। इसके पहले बेमेतरा से tamrahawaj sahu जी भी आपके चुनाव लड़ चुके हैं, जीत चुके हैं, और गुरदयाल बंजारे जो संसदीय सचिव है वो भी इसी जिले से आते हैं। इसके पहले भारतीय जनता पार्टी में जो पूर्व में मंत्री रहे दालदास बघेल जी, वो भी बेमेतरा जिले से आते हैं। तो बेमेतरा जिला है तो छोटा तीन सीटों का, लेकिन प्रभावशाली जिला है। तो आज हम बेमेतरा जिले के बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे। इस बेमेतरा जिला में दो सीट सामान्य है, एक सीट आरक्षित है शेड्यूल कास्ट के लिए। तो शुरुआत करते हैं हम साजा विधानसभा से। साजा विधानसभा को अगर मैं चौबे परिवार की सीट बोलूं तो अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि आज जो ravindra chaubey जी विधायक हैं उसके पहले उनके बड़े भाई प्रदीप चौबे थे, उनके पहले उनकी माता जी थी, फिर पिताजी देवी प्रसाद चौबे जी थे। तो कुल मिला के चालीस पचास साल के अब उस सीट का हम आकलन करते हैं तो हम मान चलते हैं कि कहा चुनाव को छोड़ दें आप, जैसे पिछला चुनाव ravindra chaubey जी हार गए, लगभग हर चुनाव में ये सीट चौबे परिवार के हिस्से में आई। जनता इस सीट पे चौबे परिवार पर बहुत भरोसा करती है और साजा की जनता को ये लगता है कि चौबे परिवार उनके परिवार का एक हिस्सा है। अब ये देखते हैं कि आज क्या स्थिति है। ravindra chaubey जी, आपको मालूम है ravindra chaubey जी की तबीयत, उनको हार्ट अटैक आया था, उनकी तबीयत पहले जैसी बहुत अच्छी रहती नहीं है। तो क्या वो खुद चुनाव लड़ेंगे या अपने बड़े भाई प्रदीप चौबे जी को बोलेंगे लड़ने के लिए, या सुनने में ये आ रहा है कि उनके जो सुपुत्र हैं अविनाश चौबे जी, शायद वो लड़ लें। अब स्थिति ये है कि पिछले चुनाव में ravindra chaubey जी को कभी नहीं लगा होगा कि एक बाहर का आदमी लाभचंद बाफना भारतीय जनता पार्टी से आके उनको चुनाव हरा देगा, और वो चुनाव हारे। लेकिन पिछले चुनाव में वापसी हुए।
तो अगर मैं congress की बात करता हूं तो ये मान के चलिए कि चौबे परिवार से ही congress से टिकट जाएगा। अब ये वो चौबे परिवार तय करेगा कि किसको टिकट मिलना है। अब रही भारतीय जनता पार्टी से, तो भारतीय जनता पार्टी से लाभचंद बाफना जी हैं जो पूर्व में विधायक थे, वो फिर से चाह रहे हैं टिकट कि मेरे को मिले। उनके अलावा भागवताचार्य हैं जो थान खमरिया के अध्यक्ष रह चुके हैं नगर पंचायत के, नगर पालिका के, आपके ओम प्रकाश जोशी जी, वो एक प्रमुख दावेदार हैं। उसके अलावा जो बेमेतरा जिला पंचायत अध्यक्ष हैं सुनीता साहू जी, वो एक प्रमुख दावेदार हैं। उनके जो पति हैं हीरालाल साहू जी, वो एक प्रमुख दावेदार हैं। इस प्रकार से अगर आप देखते हैं तो आप मान के चलिए कि साजा से आपके प्रमुख दावेदार में और एक डॉक्टर प्रवीण वर्मा जी, एक वो भी एक दावेदार हैं। अब ये देखना ये है कि कौन भाजपा से लड़ता है, कौन congress से लड़ता है। लेकिन आप मान के चलिए कि साजा विधानसभा का ये चरित्र रहा है कि ये इस क्षेत्र की जनता चौबे परिवार से बाहर जाती नहीं है। उसके बाद आता है बेमेतरा विधानसभा। बेमेतरा विधानसभा में एक नया लड़का congress पार्टी का आशीष छाबड़ा, वो आज के डेट में विधायक है और उसके बारे में ये चर्चा है कि वो लड़का बहुत मेहनत कर रहा है, बहुत अच्छे से तैयारी कर रहा है और मजबूत स्थिति में है। इसलिए आशीष छाबड़ा के विधायक रहने के कारण वहां पे दावेदारों की भी कमी है। लेकिन उसके अलावा ये भी सुने मारा कि ताम्रध्वज साहू जी या उनका बेटा जितेंद्र साहू जी दुर्ग ग्रामीण छोड़ के शायद बेमेतरा आ सकते हैं और अगर ये हो सकता है तो आशीष छाबड़ा को ये सीट छोड़नी पड़ेगी। इसके अलावा उस क्षेत्र में और भी दावेदार हैं, लेकिन मेरे को ये लगता है कि ताम्रध्वज साहू, जितेंद्र साहू या आपका आशीष छाबड़ा जी, इन्हीं में से किसी एक को टिकट मिलेगी। और भारतीय जनता पार्टी में तो प्रबल दावेदार हैं, पुराने अवधेश चंदेल जी हैं जो dr raman singh के गुड बुक में हैं। इसके अलावा एक महिला बहुत दमदार नेत्री है, संध्या परगनिया, वो प्रदेश मंत्री रही, लोकसभा महासमुंद की क्षेत्र की वो सह प्रभारी है, काफी एक्टिव है। वो मान के चल रही कि उनको टिकट मिलेगा और वो चुनाव जीत सकती हैं। उसके अलावा नरेंद्र वर्मा जी प्रमुख दावेदार हैं। इसके अलावा आपके congress से ही प्रज्ञा निर्वाणी है जो जिला पंचायत सदस्य हैं, वो भी दावेदार हैं। कुल मिला के congress में एक दावेदार और हैं, शशि प्रभा गायकवाड़, नहीं वो नवागढ़ से हैं। तो अगर आप देखा जाए बेमेतरा से, चूंकि बेमेतरा नवागढ़ एकदम आपस में जुड़ी हुई सीट है और ज्यादातर प्रत्याशी नवागढ़ के बेमेतरा में ही रहते हैं, तो मैं ये देखता हूं कि बेमेतरा में आशीष छाबड़ा के खिलाफ अगर मजबूत प्रत्याशी के रूप में आप देखो तो संध्या परगनिया और आर एस एस से एक लड़का है, युवा लड़का जो भाजपा का जिला उपाध्यक्ष रह चुका है, राजा पांडे, जो गौ सेवा करता है, हिंदुत्व की बात करता है, एक वो भी एक लड़का दावेदार है। तो बेमेतरा में मेरे को लगता है कि आशीष छाबड़ा जी मजबूत है। अब आप आइए तीसरी जो सीट है नवागढ़। नवागढ़ आरक्षित सीट है। ये सीट लगभग bjp की सीट थी पंद्रह सालों से। दयालदास बघेल जी दो हज़ार तीन, दो हज़ार आठ और दो हज़ार तेरह तीनों चुनाव जीते और congress बार बार एक्सपेरिमेंट करती रही लेकिन चुनाव हारती रही। पिछले चुनाव में यह हुआ कि congress ने एक रायपुर के लड़के को टिकट दिया, वो लड़का था गुरदयाल बंजारे जी, जो विद्याचरण जी के खास एक कार्यकर्ता हुआ करते थे, मठपुरा में रहने वाले दूजे राम बंजारे जो सरपंच थे उनका वो बेटा है। तो congress ने एक एक्सपेरिमेंट किया कि हमारे पास वहां पे कैंडिडेट मजबूत नहीं है तो क्यों ना एक बाहर के आदमी को टिकट दिया जाए, और टिकट दिए, दयालदास बघेल जी के खिलाफ वातावरण बना और वो चुनाव हार गए। तो आज गुरदयाल बंजारे जी चुनाव जीते, लेकिन जीतने के बाद वो अपने आप को मेंटेन नहीं कर पाए, ये वो क्षेत्र की जनता बोलती है। क्षेत्र की जनता ये भी बोलती है कि वो रायपुर का मोह नहीं छोड़ पाए, इसका उनको खामियाजा अगर उनको टिकट देती है तो उसको कैसे, उस खामियाजा को कैसे मैनेज करते हैं, अपने माइनस पॉइंट को कैसे दूर करते हैं। लेकिन अभी एक चर्चा का और विषय सामने आया जो महत्वपूर्ण है कि सतनामी समाज के जो गुरु हैं रुद्र कुमार गुरु, वो शायद अहिरवारा से ना लड़के इस बार नवागढ़ से चुनाव लड़ लें, ये चर्चा का केंद्र बना हुआ है। अब अगर ऐसा होता है तो congress के लिए ये पॉजिटिव होगा, क्योंकि मेरे को भी लगता है कि congress वहां प्रत्याशी बदलेगी। तो वहां पे congress में देखा जाए तो रुद्र कुमार गुरु जी हो गए, गुरदयाल बंजारे जी हो गए, और एक नया लड़का है bhupesh baghel जी का करीबी विजय बघेल जी हैं, शशि प्रभा गायकवाड़ जो मैं धोखे से बेमेतरा में नाम ले दिया, ये शशि प्रभा गायकवाड़ पूर्व जो नेता थे कद्दावार उस क्षेत्र के डेरू प्रसाद धितलहरे जो मंत्री भी रहे और सतनामी समाज के छत्तीसगढ़ के बड़े नेता थे वो, उनकी ये बेटी है शशि प्रभा गायकवाड़, वो एक प्रमुख दावेदार है। क्या पार्टी एक महिला को टिकट देती है? क्योंकि इसके पहले जो टिकट दिए थे वो कमला बघेल को दिए थे जो जिला पंचायत अध्यक्ष थी दुर्ग में, लेकिन वो हार गई थी। तो क्या congress पार्टी एक महिला को टिकट देती है? क्या रुद्र कुमार गुरुजी नवागढ़ लड़ने के लिए तैयार होते हैं? ये देखते हैं। और भारतीय जनता पार्टी से आपके दयालदास बघेल और उनका बेटा जो जिला पंचायत सदस्य संजय बघेल, वो दावेदार है। देवादास चतुर्वेदी जिला पंचायत सदस्य, वो दावेदार है। हरिकिशन कुर्रे जी एक जो सौम्य चेहरा माने जाते हैं, जो संगठन में सक्रिय है, वो एक दावेदार है। डॉक्टर जगजीवन खरे, वो एक प्रमुख दावेदार हैं। तो कुल मिला के अगर आप देखा जाए कि अगर congress प्रत्याशी नहीं बदलती है तो भारतीय जनता पार्टी वहां फायदे में रहेगी। बेमेतरा में congress मजबूत है और साजा में भी congress मजबूत है। हाँ, अगर साजा में भागवताचार्य ओम प्रकाश जोशी जी को भारतीय जनता पार्टी टिकट देती है, जो वर्तमान में जिलाध्यक्ष भी हैं, वो बड़े सौम्य व्यक्ति हैं, बड़े ज्ञानी हैं, भागवत बोलते हैं, भागवत बोलने के कारण, कथा वाचने के कारण वो गांव-गांव में लोकप्रिय भी हैं। अब देखते ये हैं कि भारतीय जनता पार्टी समीकरण कैसे बनाती है कि साजा से किसी ब्राह्मण को टिकट दे दे, बेमेतरा से किसी कुर्मी को टिकट दे दे और नवागढ़ आपका अच्छी सीट है ही है। तो कुल मिला के ये जो सीट है, ये जो जिला है, ये सतनामी बहुल जिला है, साहू बहुल जिला है और लोधी बहुल इलाका है। जो खैरागढ़, छुई खदान और वापस ये जो नवागढ़ तक जो पट्टी है, ये पट्टी लोधी बहुल एरिया है। अब ये देखते हैं कि कौन कैसा प्रत्याशी बढ़ता है, लेकिन मैं इतना आपको बोल सकता हूं कि आज की स्थिति में कि बेमेतरा जिला के दो सीटों में congress मजबूत है और एक सीट पे भारतीय जनता पार्टी की स्थिति काफी मजबूत है। ये बात ठीक है कि नवागढ़ में बहुजन समाज पार्टी की उपस्थिति दो चुनाव पहले थी, लेकिन वो धीरे धीरे बहुजन समाज पार्टी का संगठन खत्म होता गया, कार्यकर्ता पूरी तरह से हाशिए में चलते गए। तो आप ये मान के चलते हो चल सकते हैं हम कि तीनों सीटों पे लड़ाई, सीधी लड़ाई होगी congress और भाजपा के बीच में, ये मैं मान के चलता हूं। और congress के लिए जिला बहुत इंपॉर्टेंट जिला है। अब ये देखना है कि भारतीय जनता पार्टी अपने पूरे नए प्रत्याशियों के साथ क्या वो दमदार वापसी करती है कि नहीं करती है, वक्त बताएगा। बस आप सबके सामने मैं बेमेतरा जिला का विश्लेषण लेकर आया और बहुत जल्द मैं ऐसे ही अलग अलग जिले का वीडियो लेकर आऊंगा और मैं चाहूंगा कि आपका समर्थन मेरे को मिले। आप मेरे को बोले बेमेतरा के बारे में बताओ, साजा के बारे में बताओ, मैंने बताया। आप मेरे को बोले कि बलौदा बाजार का बताओ, मैंने बलौदा बाजार के बारे में बताया। आप कमेंट्स करिए, लेकिन आपसे फिर से विनती है कि आप सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ कि आपका साथ मेरे साथ बना रहेगा, आपका सहयोग, आपका प्रेम मेरा बना रहेगा। आओ आप सब जब कभी छत्तीसगढ़िया मोर भाई हो, किसान हो, मजदूर हो, साथी हो, एक छत्तीसगढ़िया लड़का ला ये नए प्लेटफॉर्म में उतरे पर आप सब मोला समर्थन दो, ताकि हमू मन जैसे पूरे दुनिया में कई जन अपन नाम कमावत है। तो एक छत्तीसगढ़िया बेटा जिन एक छोटे से गांव घोरसेना से निकल के आज आपके बीच में हम एक चैनल के रूप में प्रस्तुत हुआ था, राजनीतिक रूप से प्रस्तुत हो रहे हुआ था, तो इसलिए आप सबके प्रेम और माया मिला रहा है, दुलार हम लोग मिलत रहा है और हमारे छत्तीसगढ़ के बोरेवासी के ताकत आगू बढ़त रहा है। यही शुभकामना के साथ मैं अपन वीडियो समाप्त करता हूँ। आप सब मोला सहयोग दू, समर्थन दू। धन्यवाद। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़ महतारी।